दोस्तों, आज हम बनाएँगे butter, वो भी घर पे। तो इसको बनाना बहुत ही इजी है, ये सिर्फ एक चीज़ से बनकर रेडी होता है। तो शुरू करते हैं हम इसको बनाना। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे लेंगे मलाई। तो मलाई हमें बिल्कुल फ्रेश लेनी, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा आप इसमें सात दिन तक की मलाई का यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने चार दिन की मलाई इसमें यूज़ की है। तो मलाई को हमें इकट्ठा करके रखना है और हमें इसको फ्रिज में ही रखना है। तो ये मैंने फ्रिज में रखी थी, इसलिए टाइट हो गई है, देखिए। तो ये चार दिन की मलाई है। अब मैं इसको एक बाउल पे खाली कर लूँगी। इस butter को बनने में हमें लगेंगे सिर्फ पाँच मिनट। तो इसमें हमको कुछ भी ऐड नहीं करना है, ये हम सिर्फ मलाई से बनाएंगे। तो अभी हमें इसको विस्क करना है। तो अगर आपके पास विस्कर है तो ठीक है, अगर नहीं है तो आप जो फोक होता है, कांटे वाली चम्मच, उससे भी इसको विस्क कर सकते हैं। तो मेरे पास विस्कर है तो मैं इसका यूज़ कर रही हूँ। इससे बहुत आसानी से हमारा मक्खन निकल आता है और बहुत जल्दी निकलता है। अगर नहीं है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं चम्मच को। तो इस तरह से हमें पहले इसको धीरे धीरे करके फेंटना है। इस तरह से एकदम से हम इसको तेज़ तेज़ नहीं फेंटेंगे, सबसे पहले हम इसको धीरे धीरे करके फेंटेंगे। तो थोड़ी देर में जो हमारी मलाई है वो बहुत टाइट हो जाती है, तो उस टाइम थोड़ा ताकत लगती है फेंटने में। तो अभी तो मलाई सॉफ्ट है, आप लोग देखते रहिएगा। तो ये देखिए हमारी मलाई थोड़ी हार्ड होने लग गई है, थोड़ी टाइट हो जाती है, तो इसको फेंटने में थोड़ी सी ताकत लगती है, आप लोग देख सकते हैं। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कुछ ही देर फेंटने के बाद जो मलाई का कलर है वो बिल्कुल चेंज हो चुका है। तो अब इसमें मक्खन बस निकलने ही वाला है, आप लोग देखते रहिए। तो ये देखिए अब मलाई फिर से सॉफ्ट हो चुकी है, अब इसको फेंटना फिर से इजी हो रहा है। तो इस तरह से हम इसको फेंट लेंगे और तब तक फेंटेंगे जब तक कि इसमें से पानी अलग ना हो जाए। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो हमारी मलाई है वो बिल्कुल सॉफ्ट हो चुकी है। अब इसको फेंटना बहुत आसान हो चुका है। तो अभी हमें इसको तेज़ तेज़ स्पीड में फेंटना है और एक दो मिनट हम इसको तेज़ तेज़ फेंटने के बाद हमारा जो butter है वो निकल आएगा। तो ये देखिए butter निकलना स्टार्ट हो गया है, लेकिन अभी हम इसको और फेंटेंगे जब तक कि इसमें से पानी अलग ना हो जाए। तो मैंने इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया है, हम सिर्फ मलाई का इसको बना रहे हैं। तो ये देखिए पानी निकलने लग गया है।
अभी इसमें से थोड़ा कम पानी निकला है तो मैं इसको थोड़ी देर और फेंट लूँगी। तो ये इसकी पहचान होती है जब butter और पानी अलग हो जाए मलाई से तो butter हमारा निकल जाता है। ये देखिए तो butter हमारा एकदम रेडी है। थोड़ी देर इसको और फेंट लेंगे, इससे हमारा अच्छे से butter निकल जाएगा। तो ये देखिए सारा पानी अलग हो चुका है और butter एक साइड इकट्ठा हो चुका है और ये butter बिल्कुल परफेक्ट बना है। तो अब हम इसको एक साथ इकट्ठा कर लेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं हमारा butter बनकर रेडी है। मैंने इसको एक साथ इकट्ठा कर लिया है और सारा हमारा जो पानी है, जो मलाई का जो दूध है एक्स्ट्रा, वो सब निकल चुका है। तो आप लोग देख सकते हैं इसको बनाना कितना इजी है। तो अभी हमें इसकी अगली प्रोसेस पे चलना है। तो हम इसको पहले जो इसमें से जितना भी पानी है इसको अच्छे से निचोड़ लेंगे, क्योंकि जो हमारा butter है उसमें बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। तो इस तरह से मैंने इसको निचोड़ लिया है। तो दोस्तों आपने देखा कि सिर्फ चार दिन की मलाई से हमारा इतना ज़्यादा butter निकल गया है। और अगर आपको इंस्टेंट का भी butter खाने का मन है तो आप उसको मलाई को फेंट के आप आराम से इसको घर पे निकाल सकते हैं। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि बिल्कुल फ्री है, क्योंकि मैं ऐसी ऐसी इजी रेसिपीज़ के साथ आते रहती हूँ। और बगल में जो बेल आइकन होता है उसको प्रेस करना ना भूलें। उससे क्या होगा, जब भी मैं कोई नई रेसिपी डालूँगी उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। तो ये देखिए मैंने इसको अच्छे से निचोड़ लिया है। अब मैं इसको एक बार साफ़ पानी से धो लूँगी इस तरह से। अब हम इसको वापस करके निचोड़ लेंगे सारा पानी। तो ये हमारा butter बनकर रेडी है। यहाँ पे मैं अनसॉल्टेड butter बना रही हूँ, उसमें बिल्कुल नमक नहीं मिला रही हूँ। अगर आपको नमक वाला चाहिए तो आप इस स्टेज में इसमें थोड़ा सा मतलब वन फोर्थ से भी कम, दो तीन चुटकी भर इसमें नमक ऐड कर सकते हैं। अभी आप इसमें नमक ऐड करके इसको अच्छे से मिक्स कर सकते हैं। और जो ये पानी है आप इसको फेंकना मत, या तो आप इसको आटा गूंदने में यूज़ कर सकते हैं या इसको वैसे पी सकते हैं चीनी मिलाकर। ये बहुत हेल्दी और टेस्टी होता है। तो अब मैं इसको butter को सेट करने के लिए रख लूँगी फ्रिज में पाँच मिनट के लिए। तो ये अनसॉल्टेड है, अगर आपको इसको नमक डालना है तो आप इस उस स्टेज में नमक डाल के इसको सेट कर सकते हैं। तो हमारा butter सेट हो चुका है। अब मैं इसको चाकू से निकाल लूँगी। तो ये देखिए butter बनाना कितना इजी है। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी, अगर पसंद आए तो लाइक करना और share करना। और ये देखिए हमारी इतनी कम मलाई से इतना सारा butter बनकर रेडी है। और ये बिल्कुल नेचुरल है, इसमें मैंने कुछ भी ऐड नहीं किया है।
अब मैं आपको इसको कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए आप, सेम मार्केट जैसा butter बनकर हमारा रेडी है और इसमें मैंने कोई भी मशीन का यूज़ नहीं किया है। तो घर पर butter बनाना कितना इजी होता है आपने इस वीडियो में देख लिया होगा। तो रेसिपी पसंद आए तो लाइक करना और share करना और चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching, bye bye.